तो आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत है इस चैनल में। दोस्तों, यदि आपने यह वीडियो JPSC का सिलेबस देखने के लिए खोला है और आप जानना चाहते हैं कि JPSC का सिलेबस क्या है, तो आप एक JPSC के सीरियस एस्पिरेंट हो और आपको यह वीडियो अंत तक देखना चाहिए, नहीं तो आप मेरे वीडियो को छोड़ करके चले जाओगे, फिर किसी दूसरे का वीडियो पे टच करोगे, फिर वहां से कहीं और भागोगे, फिर कहीं और भागोगे। इस तरह से आपको सिलेबस कभी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना बहुत जरूरी है, तभी आप JPSC का सिलेबस को समझ सकते हो। यदि आप सच में सिविल सर्वेंट बनना चाहते हैं, सच में सिविल सर्विसेज की तैयारी करना चाहते हैं, तो सिलेबस की जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि सब चीज पढ़ना जरूरी नहीं है। क्या छोड़ना है और क्या पढ़ना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है किसी भी सिविल सर्विसेज के एग्जाम की तैयारी के लिए, भले वो यूपीएससी हो, JPSC हो या फिर बीपीएससी हो या फिर किसी भी स्टेट का पीसीएस एग्जाम हो, ठीक है। तो यदि आप सिलेबस जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, मैं हिंदी में और इंग्लिश दोनों में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, यहां पर मैंने लिखा है jpsc pt syllabus. आज जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूं JPSC का प्रीलिम्स एग्जाम का सिलेबस बताऊंगा। सबसे पहले हम आपको यहां पर इंट्रोड्यूस कर दें कि जैसे यूपीएससी होता है उसी तरह से आपका JPSC है, झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन। तो दोस्तों बात करें JPSC की, तो JPSC में आपका तीन स्टेज है। पहला आपका है प्रीलिम्स, दूसरा है मेंस और तीसरा है इंटरव्यू, जिसको पर्सनालिटी टेस्ट भी कहते हैं। जस्ट लाइक यूपीएससी, यूपीएससी की तरह ही इसका भी पैटर्न होता है, लेकिन इसका प्रीलिम सिलेबस जो है बिल्कुल अलग है। अब बिल्कुल अलग है कैसे, ध्यान दीजिए। जैसे हम यूपीएससी की यदि बात करें तो यूपीएससी में प्रारंभिक जो परीक्षा होता है पीटी, जिसको प्रीलिम्स कहते हैं, उस पर दो पेपर होता है। एक होता है जीएस पेपर वन और एक होता है सीसैट पेपर होता है। क्या होता है? सीसैट। सीसैट का मतलब सिविल सर्विसेज एप्टीट्यूड टेस्ट। वो पेपर इसलिए लिया जाता है, यदि आप सीसैट पेपर क्वालिफाई करते हो, 33% मार्क्स ऑब्टेन करते हो, तभी आपका जीएस वन जो है वो चेक होता है। लेकिन झारखंड में वो ऐसा नहीं होता है, JPSC का वैसा फॉर्मूला बिल्कुल नहीं है। JPSC में क्या है फॉर्मूला दोस्तों कि JPSC prelims में दो पेपर होता है, एक होता है जीएस पेपर वन और दूसरा होता है GS paper two. GS paper two Jharkhand special होता है, उस पर सिर्फ झारखंड के क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। और जीएस पेपर वन जो होता है उस पर ऑल टोटल मिला जुला जो है आपका जीएस वन, जैसे पूरे इंडिया का, पूरे वर्ल्ड का, मतलब सब चीज पूछ लिया जाता है जीएस वन में। और जीएस टू आपका स्पेशल होता है झारखंड का। तो हम आपको यहाँ ए टू जेड सिलेबस अभी समझाएंगे। तो ध्यान दीजिएगा कि जीएस पेपर वन जो है दोस्तों और जीएस पेपर टू दोनों होता है 200-200 मार्क्स का होता है। कितना होता है? प्रत्येक पेपर जो होता है वो 200 मार्क्स करके होता है और प्रत्येक में आपको टाइम कितना दिया जाता है?
दो घंटे का टाइम मिलेगा। हंड्रेड क्वेश्चन रहेंगे, प्रत्येक क्वेश्चन आपका दो दो मार्क्स का होगा, तो 200 और 200 कितना हो गया? 400। यानी JPSC का प्रीलिम्स का जो पेपर है वो कितना होता है? 400 मार्क्स का होता है, जिसपे 200 मार्क्स आपका जीएस पेपर वन रहेगा, हम अभी बताएंगे, और 200 मार्क्स आपका क्या रहेगा? जीएस पेपर टू, जो कि झारखंड स्पेशल रहेगा। तो सबसे पहले मैं आपको जीएस पेपर वन बताऊंगा, इसके बाद मैं बताऊंगा कि जीएस पेपर टू दोनों का सिलेबस क्या है। यहां तक क्लियर है? किसी को कोई दिक्कत है तो आप हमें कमेंट कर देना, मैं जब कमेंट पढ़ूंगा तो आप तब आपके कमेंट का जवाब हम दे देंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, तो बात करें दोस्तों जीएस पेपर वन की, तो देखिए, तो जीएस पेपर वन की बात करें तो जनरल स्टडीज पेपर वन, ध्यान देना, इसका जो सिलेबस है दोस्तों यूपीएससी की तरह ही इसका सिलेबस है। जैसे देखिए, इस पे आपका पूछा जाता है, सबसे पहला है इंडियन हिस्ट्री, क्या है? भारत का इतिहास, नॉट वर्ल्ड हिस्ट्री। ध्यान देना कि यूपीएससी में भी और JPSC दोनों में वर्ल्ड हिस्ट्री से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। समझ में आ रहा है? क्वेश्चन कहां से आता है? इंडियन हिस्ट्री से। तो ओनली इंडियन हिस्ट्री, आपको वर्ल्ड हिस्ट्री, विश्व का इतिहास नहीं पढ़ना है, ठीक है। तो ये क्या हो गया? भारत का इतिहास, इसे पंद्रह क्वेश्चन आएगा और प्रत्येक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा। तो इंडियन हिस्ट्री से कितना मार्क्स का क्वेश्चन आएगा? तीस मार्क्स का। पंद्रह ठो क्वेश्चन रहेगा, प्रत्येक क्वेश्चन दो दो मार्क्स का रहेगा, तीस मार्क्स आपका इंडियन हिस्ट्री से आएगा। एक एक कीवर्ड को ध्यान से समझना, क्योंकि कीवर्ड में ही आपका क्वेश्चन है, ठीक है। जैसे ये कीवर्ड है आपदा प्रबंधन, या फिर ये कीवर्ड है शहरीकरण, कहता है ना अर्बनाइजेशन, तो ये सारे कीवर्ड से आपका क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो यहां पर हो गया कि भारत का इतिहास, इंडियन हिस्ट्री, इसे पंद्रह क्वेश्चन आएगा, पंद्रह गुना दो, पंद्रह दुना हो गया तीस, तो तीस मार्क्स आपका इंडियन हिस्ट्री। इसमें है कि एंशिएंट हिस्ट्री यानी प्राचीन भारत से पांच क्वेश्चन रहेगा, मध्यकालीन यानी मिडिवल हिस्ट्री इससे रहेगा पांच प्रश्न, और आधुनिक भारत यानी मॉडर्न हिस्ट्री इससे रहेगा पांच प्रश्न, ठीक है। यानी इंडियन हिस्ट्री का तीन पार्ट है, देख सकते हैं, प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत, ठीक है। इसको कहेंगे ancient history, medieval history and modern history, ठीक है। तीनों से आपका पांच पांच क्वेश्चन आएगा, टोटल क्वेश्चन रहेगा पंद्रह और मार्क्स होगा तीस, पंद्रह दूना तीस। तो ये तो हो गया हिस्ट्री का। अब बात करें भारत का भूगोल, इंडियन ज्योग्राफी। देखिए इंडियन ज्योग्राफी में आपका दस क्वेश्चन आएगा और दस गुना दो कितना हो गया, दस दूना बीस, ठीक है। पॉइंट को पकड़ना, जैसे वर्ल्ड हिस्ट्री आपको नहीं पूछा जा रहा है ना, ये सारी पॉइंट्स को पकड़ना यहां पर। तो भारत का भूगोल क्या लिखा है, इंडियन ज्योग्राफी, सिर्फ भारत का भूगोल, इंडियन ज्योग्राफी, ये कीवर्ड मेन है, ठीक है। ये जो लिखा है मैंने रेड रेड में, ये कीवर्ड मेन है, ध्यान देना। भारत का भूगोल यानी इंडियन ज्योग्राफी, इसे दस क्वेश्चन आएगा, दस गुना दो कितना हो गया, बीस अंक, ठीक है। अब देखो तो सामान्य भूगोल ये हो गया जनरल ज्योग्राफी, इससे रहेगा तीन ठो क्वेश्चन रहेगा। इसका भौतिक भूगोल, इसको कहेंगे फिजिकल ज्योग्राफी, इससे आपका रहेगा तीन प्रश्न। इसके बाद है आर्थिक भूगोल, इसको कहेंगे इकोनॉमिकल ज्योग्राफी, ठीक है, तो इससे रहेगा आपका दो क्वेश्चन। इसके बाद है सामाजिक एवं जनसांख्यिकी भूगोल, इसको कहेंगे, इसको क्या कहेंगे, सोशल एंड डेमोग्राफिक ज्योग्राफी, इससे आपका रहेगा दो क्वेश्चन। तो टोटल क्वेश्चन कितना हो गया दोस्तों, तीन तीन छह दो आठ और दो दस, तो दस क्वेश्चन आपका रहेगा इंडियन ज्योग्राफी से। क्लियर है? यहां पर इंडियन ज्योग्राफी से हम यहां पर बता दिए। देखिए सामान्य भूगोल जनरल ज्योग्राफी तीन क्वेश्चन आएगा, भौतिक भूगोल फिजिकल ज्योग्राफी से तीन क्वेश्चन आएगा, आर्थिक भूगोल यानी इकोनॉमिकल ज्योग्राफी से दो क्वेश्चन रहेगा, सामाजिक एवं जनसांख्यिकी भूगोल इसको क्या कहेंगे, सोशल एंड डेमोग्राफिक ज्योग्राफी, इससे रहेगा कितना, दो क्वेश्चन रहेगा। यहां तक क्लियर है। अगला पॉइंट हमारा आता है भारतीय राज व्यवस्था, इंडियन पॉलिटी, जिसके लिए आप लक्ष्मीकांत की बुक पढ़ते हो जो बहुत फेमस है, पॉपुलर है। तो इंडियन क्या कहेंगे इसको, इंडियन पॉलिटी, इससे आपका रहेगा दस क्वेश्चन। देखिए तो कितना हो गया, दस गुना दो, आपका बीस मार्क्स जो है इंडियन पॉलिटी से आएगा। इस पे क्या रहेगा, भारतीय संविधान, भारत का संविधान, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इससे आपका रहेगा चार क्वेश्चन। ठीक है, लोक प्रशासन एवं सुशासन, इंग्लिश में कहेंगे public administration and good governance. ठीक है, public administration and good governance, इससे रहेगा आपका चार क्वेश्चन। इसके बाद है विकेंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण जैसे सत्ता का विकेंद्रीकरण पढ़े हो ना, विकेंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण को इंग्लिश में क्या कहेंगे, डिसेंट्रलाइजेशन। जैसे सरकार का जो अंग है नीचे आकर के देख सकते हैं, पंचायती राज होता है ना, या फिर नगर पालिका, नगर परिषद, ये सब क्या होता है, विकेंद्रीकरण इसको कहते हैं, यानी इसको कहेंगे डिसेंट्रलाइजेशन। तो इससे आपका क्वेश्चन आएगा। तो विकेंद्रीकरण में आपका आएगा पंचायती राज या फिर नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम जो भी है, तो उससे आपका दो प्रश्न आएगा। तो इंडियन पॉलिटी में आपको पढ़ना है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन चार प्रश्न के लिए, लोक प्रशासन एवं सुशासन, इससे रहेगा चार प्रश्न। इसके बाद विकेंद्रीकरण समझ गए, पंचायती राज तथा क्या कहेंगे नगर पालिका, इससे आपका रहेगा दो प्रश्न। तो यहां से इंडियन पॉलिटी से आपका दस क्वेश्चन आएगा, जिसके लिए आप लक्ष्मीकांत का बुक जो है सबसे बेटर माना जाता है, आप उसको खरीद सकते हो। खैर बुक लिस्ट का वीडियो हम अलग से बना देंगे। कितने विद्यार्थी चाहते हैं कि बुक का वीडियो हम बनाएं तो कमेंट कर देना अभी तुरंत। तो देखिए ये हो गया, तो इंडियन पॉलिटी समझ गए, बीस मार्क्स रहेगा, दस क्वेश्चन रहेगा और हर क्वेश्चन दो मार्क्स का रहेगा, हर क्वेश्चन दो मार्क्स का रहेगा। चलिए अगला चीज है आर्थिक तथा सतत विकास, इसको क्या कहेंगे, आर्थिक तथा सतत विकास, इकोनॉमी एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट। इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे दोस्तों, इकोनॉमी एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट, मतलब आर्थिक तथा सतत विकास। इससे दस ठो क्वेश्चन रहेगा और प्रत्येक क्वेश्चन दो मार्क्स का, तो दस दूना कितना हो गया बीस। तो देख सकते हैं इस पे आपका क्वेश्चन आएगा भारतीय अर्थव्यवस्था की बुनियादी विशेषताएं। ठीक है, भारतीय अर्थव्यवस्था की बुनियादी विशेषताएं, ये सब कीवर्ड पकड़ना, जहां समझ में नहीं आएगा डायरेक्ट गूगल करना और इसको सर्च करना, ये इकोनॉमिक्स का आपका पार्ट है, है ना। भारतीय अर्थव्यवस्था की बुनियादी विशेषताएं, इसको क्या कहेंगे, Basic features of Indian economy. क्या कहेंगे दोस्तों? Basic features of Indian economy. जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स है वो समझ जाइए। तो basic features of Indian economy, इससे आपका चार क्वेश्चन रहेगा। इसके बाद है सतत विकास, ठीक है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट तथा आर्थिक मुद्दे, इसको कहेंगे इकोनॉमिक इश्यूज। इसको क्या कहेंगे? इकोनॉमिक इश्यूज। इससे आपका रहेगा चार क्वेश्चन। इसके बाद है आर्थिक सुधार, ठीक है, आर्थिक सुधार तथा वैश्वीकरण, ठीक है, आर्थिक सुधार तथा वैश्वीकरण, इसको क्या कहेंगे? इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एंड ग्लोबलाइजेशन, इसको कहेंगे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स एंड ग्लोबलाइजेशन। इससे आपका रहेगा दो क्वेश्चन, टोटल आपका हो गया दस प्रश्न, तो दस दूना कितना हो गया? बीस। आपका ये इकोनॉमिक्स का पार्ट हो गया। ये एकदम हेडलाइन में लिखा हुआ है, सिलेबस का मेन कीवर्ड यही सब है, ठीक है। इसी को पकड़ लेता है जो विद्यार्थी, वही सिलेक्शन ले पाता है। और कुछ भी पढ़ोगे इधर उधर भटकोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा, और जो सिलेबस में बस उतना ही आप पढ़ोगे और डेली पढ़ोगे तो वो आपके लिए बहुत बड़ा कारगर साबित होगा। समझ में आ रहा है? तो ये हो गया आपका क्या कहेंगे इकोनॉमिक एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इसे बीस मार्क्स का हो गया। अब बात करेंगे साइंस एंड टेक, देख सकते हैं विज्ञान एवं तकनीक, ध्यान दीजिए विज्ञान एवं तकनीक, इस पे रहेगा पंद्रह क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। विज्ञान एवं तकनीक से आपका पंद्रह क्वेश्चन रहेगा, तो पंद्रह गुना दो कितना हो गया? तीस अंक आपको साइंस एंड टेक से मिलेगा। साइंस एंड टेक में क्या है कि जनरल साइंस, सामान्य विज्ञान, इससे रहेगा छह प्रश्न, ध्यान देना जनरल साइंस मतलब हो गया सामान्य विज्ञान, इससे रहेगा छह प्रश्न। कृषि एवं तकनीकी विकास, एग्रीकल्चर एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट, इससे रहेगा छह क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद है सूचना, इंफॉर्मेशन, संचार, कम्युनिकेशन, तकनीक मतलब टेक्नोलॉजी, इससे आपका रहेगा तीन क्वेश्चन। तो कितना हो गया? छह छह बारह, तीन पंद्रह, पंद्रह गुना दो कितना हो गया? तीस मार्क्स। समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत है तो बता देना कमेंट करके। तो यहां समझ गए कि मतलब जो जनरल साइंस है उससे छह question, agriculture and technology development इससे रहेगा छह क्वेश्चन, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से रहेगा तीन क्वेश्चन। और ये ज्यादातर क्वेश्चंस आपका करंट अफेयर से रिलेटेड रहेगा। सिविल सर्विसेज की तैयारी करने का एक ही फंडा है कि हर चीज को आप करंट अफेयर से लिंक करो, हर चीज को करंट अफेयर से लिंक करो कि जो बीत गया है और जो वर्तमान में हो रहा है दोनों में क्या संबंध है और दोनों में क्या एनालिसिस आ रहा है। यही तो है सिविल सर्विसेज का एग्जाम। इसी पे आपको एनालिसिस करके एग्जाम में आपके नॉलेज को एकदम बिखेर देना है, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है। पीटी तो आप निकाल लोगे टिक मार के, लेकिन मेंस में क्या करोगे? मेंस में आपको अपनी नॉलेज को लिखना होगा, नॉलेज को प्रेजेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये होता है मेन फैक्टर। तो यहां समझ में आ गया कि साइंस एंड टेक से पंद्रह क्वेश्चन रहेगा, पंद्रह गुना दो कितना हो गया दोस्तों? तीस मार्क्स। अब बात करें कि विविध, विविध होता है मिसलिनियस, जहां सब मिला करके खिचड़ी करके कुछ भी पूछ लिया जाता है, लेकिन कुछ भी नहीं पूछ लिया जाता है, इसका भी अलग अलग कीवर्ड है। विविध में आपसे क्या क्या पूछा जाएगा चलिए हम आपको बताते हैं। तो विविध में दोस्तों आपसे क्या पूछा जाएगा, विविध में रहेगा पंद्रह क्वेश्चन, तो पंद्रह गुना दो कितना हो गया?
तीस, तीस मार्क्स आपका विविध से आएगा। विविध मतलब मिसलेनियस, सब चीज मिला हुआ, तो उस पर क्या क्या रहेगा सब चीज देखिए। पहला आपका आता है मानवाधिकार। मानवाधिकार मतलब ह्यूमन राइट्स, क्या कहेंगे इसको? Human rights. तो ह्यूमन राइट्स के बारे में आपसे ए टू जेड कुछ भी पूछा जा सकता है, तो ह्यूमन राइट के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, जैसे कि आपका फंडामेंटल राइट्स, फंडामेंटल ड्यूटीज, ये सबसे अलग होता है आपका ह्यूमन राइट्स, है ना। तो ह्यूमन राइट्स से आपका क्वेश्चन रहेगा, सबसे मिला जुला करके आपको पंद्रह ठो क्वेश्चन पूछ लेगा। देखिए इसके बाद है पर्यावरण संरक्षण, इसको क्या कहेंगे? इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन या कंजर्वेशन कह सकते हो। जैव विविधता, इसको इंग्लिश में कहेंगे, क्या कहेंगे? बायोडाइवर्सिटी। इसके बाद है जलवायु परिवर्तन, क्लाइमेट चेंज, इससे आपका क्वेश्चन रहेगा। इसके बाद है शहरीकरण, इसको कहेंगे, क्या कहेंगे इसको? अर्बनाइजेशन। इसके बाद है खेल, आपका स्पोर्ट्स, आपदा प्रबंधन, डिजास्टर मैनेजमेंट, गरीबी आपका हो गया पॉवर्टी, बेरोजगारी अनएम्प्लॉयमेंट, पुरस्कार आपका हो गया अवार्ड्स। इसके बाद है संयुक्त राष्ट्र, यूनाइटेड नेशन तथा अंतरराष्ट्रीय संगठन and international organisation like WTO, WHO, UNO and many more. इससे इस सबसे मिला करके आपका रहेगा तीस मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, प्रश्नों की संख्या होगी पंद्रह, ठीक है। तो ये आपका एग्जाम में पूछे जाएंगे इससे विविध में। तो इतना याद हो गया कि मानवाधिकार से क्वेश्चन कंफर्म आएगा, ठीक है, जलवायु परिवर्तन से क्वेश्चन कंफर्म आएगा, है ना। चलिए अब बात करें, यहां पर देख सकते हैं अगला जो टॉपिक हमारा कि राष्ट्रीय तथा अंतरराष्ट्रीय समसामयिकी, मतलब national and international current affairs that is happening across the country और अराउंड द वर्ल्ड, जो हमारे देश में और पूरी दुनिया में घटित हो रही है वर्तमान की घटनाएं, करंट अफेयर्स, इससे आपका क्वेश्चन रहेगा पंद्रह ठो, तो पंद्रह दूना कितना हो गया तीस। समझ में आ गया। राष्ट्रीय तथा अंतरराष्ट्रीय समसामयिकी मतलब national and international current affairs, there will be fifteen question which means thirty marks from current affairs. Is that clear? और एक टॉपिक आपका रहता है झारखंड। अब आप कहोगे कि झारखंड का तो स्पेशल है, तो यहां झारखंड को क्यों घुसेड़ रहे हैं आप? तो ध्यान दीजिए, झारखंड का जो है दोस्तों पीटी में आपका कितना मार्क्स का क्वेश्चन रहता है, तो यहां पर देख सकते हैं दस क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा झारखंड से। कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा? दस क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा झारखंड से। तो यहां तक आपको समझ में आया दोस्तों कि आपका जीएस पेपर वन में दस क्वेश्चन झारखंड जीके से भी पूछा जाएगा, और उधर तो आपका सौ क्वेश्चन दो सौ मार्क्स का रहेगा ही रहेगा पेपर टू में, लेकिन पेपर वन में आपका दस क्वेश्चन झारखंड से भी रहेगा। यानी शॉर्ट में कहना चाहें तो आपको मैं यही कहना चाहूंगा कि JPSC के प्रीलिम्स पेपर में आपका पेपर वन और पेपर टू दोनों मिलाकर के झारखंड से एक सौ दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जीएस पेपर वन में सब तो आता है, लेकिन झारखंड जीके भी आपका दस क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहां तक क्लियर है? तो ये आपका देख सकते हैं कि झारखंड में आपसे क्या पूछा जाएगा, झारखंड की कला, संस्कृति, इतिहास, विरासत, ठीक है, इसको कहेंगे आर्ट, कल्चर, हिस्ट्री और हेरिटेज, इतने झारखंड से पूछे जाएंगे। आपका यहां पर 10 क्वेश्चन रहेगा, 10 दूना 20 मार्क्स आपका रहेगा। तो ये तो था जीएस पेपर 1 का सिलेबस जो आप लोग समझ गए होंगे, जो कि आपका ओवरऑल मैंने यहां पर बता दिया। अब बात करेंगे जीएस पेपर 2, ध्यान दीजिएगा। तो आप बात करेंगे जीएस पेपर 2 जो कि है झारखंड स्पेशल। इस पे सिर्फ और सिर्फ झारखंड से संबंधित आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो क्या क्वेश्चन आएगा नहीं आएगा हम आपको बताएंगे किस किस टॉपिक से आता है। लेकिन आपको वीडियो में आगे बढ़ाने से पहले हम आपको याद दिलाना चाहेंगे, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट जरूर कीजिएगा, आगे भी हम आपका मदद करेंगे। तो देखिए जीएस पेपर 2 की बात करें तो ये है झारखंड स्पेशल। इसमें दोस्तों क्या पूछा जाएगा, सबसे पहला टॉपिक है आपका झारखंड का इतिहास, झारखंड की हिस्ट्री। इससे आपका 8 क्वेश्चन रहेगा और 8 गुना 2 कितना हो गया 16, यानी 16 मार्क्स जो आपका झारखंड के इतिहास से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। और झारखंड के इतिहास में भी क्या यहां पर स्पष्ट लिख दिया है कि इस कीवर्ड से हम क्वेश्चन पूछेंगे, इस टॉपिक से एक क्वेश्चन, इस टॉपिक से एक क्वेश्चन, इस टॉपिक से एक क्वेश्चन, इस तरह से डिवाइड कर दिया। तो ये तो आपके लिए और भी आसान हो गया कि यहीं से क्वेश्चन आएगा। ऐसा नहीं कि झारखंड के इतिहास में कुछ भी पढ़ लो, वैसा नहीं, आपको लिख दिया है कि मुंडा शासन पढ़ोगे तो एक क्वेश्चन आएगा, नागवंशी शासन पढ़ोगे तो एक क्वेश्चन आएगा, यहां पर कैटेगराइज कर दिया है, ठीक है। तो आपके लिए ये आसान हो जाता है। तो यहां आप मेरी बात समझ पा रहे हैं कि यहां पर झारखंड के इतिहास में कहां कहां से क्वेश्चन आएगा, ये आपको पहले ही बता दिया। देखो सबसे पहला आपका मुंडा शासन व्यवस्था, जितना भी तरह का शासन व्यवस्था झारखंड के इतिहास में देखा गया है उससे सभी से आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। सबसे पहला मुंडा शासन व्यवस्था, इसे एक क्वेश्चन रहेगा, आप पढ़ लेना मुंडा शासन व्यवस्था, उस पर पढ़ोगे खूंट, खूंट कट्टीदार, ये सब क्या होता है। हम खैर क्लास चलाएंगे, एक एक कीवर्ड का आपको क्लास देंगे, ठीक है। मुंडा शासन व्यवस्था, नागवंशी, सब सब का आपको क्लास दिया जाएगा इस चैनल पर। देखिए तो मुंडा शासन व्यवस्था से रहेगा एक क्वेश्चन, नागवंशी शासन व्यवस्था इससे रहेगा एक क्वेश्चन, पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था इससे रहेगा एक क्वेश्चन, मांझी परगना शासन व्यवस्था इससे रहेगा एक क्वेश्चन, ढोकलो सोहर शासन व्यवस्था इससे रहेगा एक क्वेश्चन, इसका मुंडा मानकी शासन व्यवस्था इससे रहेगा एक क्वेश्चन, लेकिन जातीय पंचायत शासन व्यवस्था इससे रहेगा दो क्वेश्चन, ठीक है। जातीय पंचायत शासन व्यवस्था इससे सिर्फ दो क्वेश्चन आएगा, बाकी जितना शासन व्यवस्था यहां पर देख सकते हैं आप सबसे एक एक क्वेश्चन आपका आएगा। तो झारखंड का इतिहास में आपको पूरा ए टू जेड नहीं पढ़ना है, बस यहां पर देख सकते हैं क्या लिखा है, क्या बताया गया, शासन व्यवस्था को आपको पढ़ना है, मुंडा शासन व्यवस्था, नागवंशी शासन व्यवस्था, है ना। तो ये सारी चीजें आपको होनी चाहिए। तो समझ में आ गया झारखंड के इतिहास में ये पढ़ना। और उड़ान बुक में आपका ए टू जेड ऐसे ही चैप्टर को डिवाइड किया है जैसा JPSC का सिलेबस है, आप देख लेना बुक खोल के यदि यकीन नहीं है तो। और यदि आप मनीष रंजन वगैरह किसी और का बुक पढ़ रहे हो तो उस पर भी आपको मिल जाएगा मुंडा शासन व्यवस्था, सब मिल जाएगा। तो सभी बुक्स अच्छे होते हैं, डिपेंड ये करता है कि आपको किसमें समझ में आता है, किसका लैंग्वेज आपको अच्छा लगता है, ठीक है। तो आप उड़ान भी पढ़ सकते हो और मनीष रंजन सर का जो आईएएस है मनीष रंजन सर, उनका भी आप बुक पढ़ सकते हो। तो ये हो गया झारखंड का इतिहास, 16 मार्क्स होगा आठ क्वेश्चन आएगा, ठीक है। कहां से क्वेश्चन आएगा हम बता दिए। अब बात करें झारखंड के आंदोलन, इससे रहेगा आपका सात क्वेश्चन, सात दूना कितना हो गया भाई, चौदह, यानी चौदह मार्क्स आपका झारखंड का आंदोलन से आएगा। कौन सा आंदोलन, देखो झारखंड का सदान, झारखंड का सदान से रहेगा एक क्वेश्चन, झारखंड के आदिवासी इससे रहेगा एक क्वेश्चन, इसके बाद है स्वतंत्रता सेनानी, झारखंड के फ्रीडम फाइटर्स, ठीक है, जैसे कि कौन, तिलका मांझी, है ना, सिद्धो कानू, चांद भैरव, इस सबसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपका। तो ये हो गया स्वतंत्रता सेनानी, इससे एक क्वेश्चन आएगा। इसके बाद है विभूति, विभूति कहने का मतलब जैसे भगवान बिरसा मुंडा हमारे झारखंड के एक विभूति है, है ना, तो ऐसे विभूति जो जितने भी महान व्यक्ति हुए झारखंड में वो हो गए विभूति, तो उससे रहेगा आपका दो प्रश्न, उससे रहेगा। और आंदोलन राज्य गठन, यानी झारखंड राज्य गठन में जितने भी सारे आंदोलन हुए हैं उससे आपका पूछा जाएगा दो क्वेश्चन। तो टोटल क्वेश्चन कितना हो गया, दो दो चार, एक पांच, एक छह, एक सात, सात दूना कितना हो गया चौदह। समझ में आ गया। तो झारखंड का आंदोलन ये एक टॉपिक है और ये इसका सब टॉपिक है। आपको सदान पढ़ना है, आदिवासी पढ़ना है, स्वतंत्रता सेनानी पढ़ना है, विभूति पढ़ना है, झारखंड राज्य गठन के समय जो भी आंदोलन हुए उसको पढ़ना है, झारखंड राज्य का गठन को पढ़ना है कि मतलब जैसे बिहार राज्य का कितना परसेंट झारखंड है, कौन सा विधेयक पारित करके झारखंड का निर्माण किया गया, सबसे पहले कौन कौन क्या हुआ नहीं हुआ, झारखंड गठन के समय क्या क्या नया हुआ, इसके साथ साथ कौन कौन सा राज्य और बना था, तो ये सारी चीजें आपको ए टू जेड पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो इससे आपका दो क्वेश्चन आएगा। तो ये हो गया झारखंड का आंदोलन, इससे आपका चौदह मार्क्स हो गया, सात दूना चौदह। अब बात करेंगे कि झारखंड की विशिष्ट पहचान, ठीक है, झारखंड का कुछ विशिष्ट पहचान है कि नहीं, सब स्टेट का अपना अपना एक विशिष्ट पहचान है, तो झारखंड की भी एक विशिष्ट पहचान है। तो इससे आपका पांच तो क्वेश्चन रहेगा, टोटल मार्क्स कितना हो गया दस मार्क्स। इसमें रहेगा कि सामाजिक स्थिति, सोशल कंडीशन या सोशल सिचुएशन, यानी सोशल कंडीशन कहो अच्छा रहेगा। तो झारखंड की सोशल कंडीशन, सांस्कृतिक स्थिति, कल्चरल कंडीशन, राजनीतिक स्थिति, पॉलिटिकल कंडीशन, इसके बाद आर्थिक स्थिति, इकोनॉमिकल कंडीशन, इसके बाद धार्मिक विशिष्टताएं एवं पहचान, ठीक है, यानी रिलीजियस, जैसे कि मान लेते हैं पारसनाथ पहाड़ी, वो एक धार्मिक स्थान है, है ना, तो उसके बारे में कुछ पूछ लिया आपसे, है ना, और या फिर जैसे कि रांची में रथ यात्रा निकलता है उसके बारे में आपसे कुछ पूछ लिया जाए। मतलब झारखंड की एक विशिष्ट पहचान धर्म के मामले में क्या क्या है, जैसे कि मान लेते हैं जैन धर्म के जितने भी सारे तीर्थकर हुए हैं उनका पारसनाथ पहाड़ी जो गिरिडीह है उससे बहुत ज्यादा संबंध है, है कि नहीं। तो ये सारी चीजें आपका झारखंड का विशिष्ट पहचान में आ जाता है, जैसे बाबा धाम देवघर हो गया, तो ये झारखंड की एक विशिष्ट पहचान हो गई। तो इससे आपका क्वेश्चन आएगा। तो सामाजिक स्थिति एक क्वेश्चन, सांस्कृतिक स्थिति एक क्वेश्चन, राजनीतिक स्थिति। सांस्कृतिक स्थिति समझ रहे हो ना, जैसे झारखंड की संस्कृति को कितना बढ़ावा मिल रहा है, बाहर से लोग आ रहे हैं यहाँ की संस्कृति को विजिट करने के लिए, यहाँ का कौन कौन सा सांस्कृतिक नृत्य है, कौन कौन सा सांस्कृतिक वाद्य है, है ना, कौन कौन सा पर्व होता है, जैसे कर्मा पूछ दिया आपसे या फिर सरहुल पूछ दिया, सोहराय पूछ दिया, तो ये सारी चीजें एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो सांस्कृतिक स्थिति, राजनीतिक स्थिति, पॉलिटिकल कंडीशन, आप देख सकते हो पॉलिटिक्स कैसे चल रहा है। इसके बाद राजनीतिक स्थिति हो गया, आर्थिक स्थिति, आर्थिक स्थिति समझ ही रहे हो कि झारखंड का विकास कैसे हो रहा है, नहीं हो रहा है, मतलब झारखंड की इकोनॉमी कैसे चल रही है, नहीं चल रही है, तो इससे आपका एक क्वेश्चन आएगा। और धार्मिक विशिष्टताएं एवं पहचान, इससे आपका एक क्वेश्चन आएगा। तो ये हो गया झारखंड की विशिष्ट पहचान, इससे आपका पांच दूना दस मार्क्स हो गया, क्वेश्चन रहेगा पांच ठो, ठीक है, ये आपको पढ़ना है। और बुक में आपको ऐसे ही मिल जाएगा, ऐसा नहीं कि आपको ये चीजें एक्स्ट्रा खोजना पड़ेगा, बुक में ऐसे ही सब्जेक्ट बनाया गया है। जैसे विषय सूची खोलोगे तो विषय सूची को JPSC का सिलेबस के जैसा ही विषय सूची बुक में दिया गया, उड़ान बुक में देख लेना, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे, यहां पर देख सकते हैं आगे है कि झारखंड लोक साहित्य, नृत्य, संगीत, वाद्य, दर्शनीय स्थल, आदिवासी संस्कृति, ये सारे टॉपिक मिला करके आपका पांच दूना दस, ठीक है, यानी दस मार्क्स का क्वेश्चन आएगा, टोटल क्वेश्चन रहेगा पांच ठो। देखिए कहां से आएगा, लोक साहित्य से आएगा एक ठो क्वेश्चन। झारखंड का साहित्य जो भी है, जैसे कि नागपुरी साहित्य हो गया, संथाली साहित्य हो गया, खोरठा साहित्य हो गया, पंच परगनिया हो गया, या कुछ भी हो, तो मतलब झारखंड के साहित्य से आपका एक क्वेश्चन आएगा। इसके बाद है पारंपरिक कला, लोक नृत्य, लोक नृत्य जितना भी डांस है झारखंड का लोक नृत्य, ठीक है, सांस्कृतिक जो नृत्य है या फिर क्या कहेंगे पारंपरिक कला है, वो सारी चीजें आपसे एक क्वेश्चन यहां से पूछा जाएगा। इसके बाद है लोक संगीत और वाद्य, इससे रहेगा आपका एक क्वेश्चन। इसके बाद है दर्शनीय स्थल, इसको तो बताने की जरूरत नहीं है। दर्शनीय स्थल मतलब जो टूरिज्म प्लेसेस है झारखंड में, देखने योग्य जगह है, जैसे कि त्रिकूट पहाड़ कहाँ है, कौन से जिले में, देवघर जिले में। जैसे कि मान लेते हैं हमारे दुमका में एक मंदिरों का गांव मलूटी है, तो वो आपसे एग्जाम में पूछ सकता है, या फिर बाबा धाम देवघर पूछ सकता है, है कि नहीं। तो ये जैसे कि पूछ दिया छिन्नमस्तिका मंदिर रजरप्पा रामगढ़, है ना, तो ये सारी चीजें आपसे पूछा जा सकता है। तो जैसे बंसीधर मंदिर कहाँ है बताना कमेंट करके। तो ये सारी चीजें आपका दर्शनीय स्थल से आपका क्वेश्चन आ जाएगा, आपका डैम से क्वेश्चन पूछ लेगा, जलप्रपात से क्वेश्चन पूछ लेगा, या कुछ भी पूछ सकता है। तो आपको ये सारी चीजें पढ़नी पड़ेंगी। दर्शनीय स्थल, दर्शनीय स्थल आपका यहां पर जितना तरह का देखो, प्राकृतिक दर्शनीय स्थल मतलब जो नेचुरल है, इसके बाद पुरातात्विक, पुरातात्विक कहने का मतलब क्या कहेंगे इसको, आर्कोलॉजिकल, पुरातात्विक मतलब आर्कोलॉजिकल जो दर्शनीय स्थल है। इसके बाद ऐतिहासिक हिस्टोरिकल, इसके बाद आधुनिक जो मॉडर्न। समझ पा रहे हो, मुझे बताने की ज्यादा जरूरत नहीं है, ये वर्ड्स ही आपको बता रहे हैं कि कौन कौन सा दर्शनीय स्थल। कुछ दर्शनीय स्थल प्राकृतिक होते हैं, कुछ मानव निर्मित होते हैं, है ना, कुछ पुरातात्विक होते हैं, कुछ ऐतिहासिक होते हैं। तो झारखंड में जितना भी तरह का दर्शनीय स्थल है उससे आपका क्वेश्चन रहेगा एक ठो। इसके बाद आता है आदिवासी, झारखंड की आदिवासी, झारखंड में जितने भी तरह के आदिवासी रहते हैं उनके बारे में आपको यहां पर एक क्वेश्चन रहेगा, जाति पूछ लेगा या तो प्रजाति पूछेगा, इसकी विशेषताएं पूछेगा, ठीक है।
समझ पा रहे हो? आदिवासी की जाति प्रजाति इसकी विशेषताएं, इससे आपका एक क्वेश्चन आएगा। तो ये हो गया टॉपिक, समझ पा रहे हो कि क्वेश्चन कहां से आपका एग्जाम में पूछा जाएगा, तो ये कैटेगराइज हो गया। इसके बाद देखो अगला झारखंडी साहित्य एवं साहित्यकार, ठीक है, झारखंड के जितने भी साहित्य हैं और उसके साहित्यकार हैं, ठीक है, जैसे हम अभी पूछ लेते हैं आपसे क्वेश्चन एक पूछ लेते हैं कि झारखंड में संथाली जो भाषा है उसकी लिपि कौन सी है? आप कहोगे कि ओल चिकी उसकी लिपि है, तो उसका मतलब खोज किसने किया था, उसको मतलब इन्वेंट किसने किया था, आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, ठीक है। तो झारखंडी साहित्य साहित्यकार, इससे आपका पांच ठो क्वेश्चन रहेगा साहित्य और साहित्यकार से, और दस मार्क्स आपको यहां पर मिल जाएगा, समझ पा रहे हो। दूसरा क्वेश्चन है कि झारखंड के प्रमुख शिक्षण संस्थान, झारखंड का जितना भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, ठीक है, जैसे कि मान लेते हैं पूछ दिया कि सिद्धो कान्हू मुर्मू यूनिवर्सिटी किस प्रमंडल में है, ठीक है, विनोबा भावे यूनिवर्सिटी किस प्रमंडल में है, या फिर पूछ देगा कि जैसे कि रक्षा शक्ति विश्वविद्यालय खुला है, खूंटी में खुला है ना, तो ये सारी चीजें पूछ देगा। जैसे कि डेयरी यूनिवर्सिटी वगैरह जहां भी है, तो ये सारी चीजें आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं हमारे झारखंड में, वो सारी चीजें आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। तो इससे रहेगा तीन ठो क्वेश्चन रहेगा आपका, यहां पर छह मार्क्स आपको यहां से मिल जाएगा, ठीक है। अगला आता है झारखंड के खेल कूद, जैसे हमारे अभी दीपिका दीदी गई है ओलंपिक खेलने, तीरंदाजी आर्चरी है, तो वो खेलकूद से संबंधित हो गया। तो जैसे कि झारखंड से जो क्रिकेट में एक नई पहचान बनाए हमारे महेंद्र सिंह धोनी सर, तो उनका बारे में आपसे पूछ सकता है। यानी झारखंड के स्पोर्ट्स से संबंधित आपको क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें पांच ठो क्वेश्चन रहेगा, पांच दूना आपका रहेगा दस। और हाँ, ओलंपिक जो भी 7th JPSC का एग्जाम दोगे इस बार, तो ओलंपिक को जरूर उस पर ऐड करना, आपका यहां पर स्पोर्ट वाला में ओलंपिक से क्वेश्चन कंफर्म आएगा, ठीक है। तो ये हो गया पांच क्वेश्चन आपका यहां से आएगा, तो पांच दूना कितना हो गया, दस हो गया, ठीक है। अब बात करेंगे कि झारखंड के भूमि संबंधी कानून, ये सबसे बड़ा टॉपिक है जहां विद्यार्थी मार्क्स नहीं ला पाता है, गलत कर देता है, ठीक है। तो ये क्या है दोस्तों, झारखंड के भूमि संबंधी कानून। यहां पर झारखंड का भूमि संबंधी कानून देख सकते हैं। सबसे पहला है छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम, ठीक है, इसको कहेंगे सीएनटी। क्या कहेंगे, सीएनटी, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम। इससे आपका पांच ठो क्वेश्चन आएगा, तो पांच गुना दो कितना हो गया, दस मार्क्स आपका यहां मिल जाएगा, ठीक है, सीएनटी से। उसी तरह से संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम, इसको कहेंगे एसपीटी, इससे आपका पांच ठो क्वेश्चन आएगा, पांच दूना कितना हो गया, दस। और अन्य भूमि संबंधित जितने भी अधिनियम है उससे आपका दो ठो क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो दो दूना चार, यानी चार मार्क्स आपका होगा। यानी सीएनटी पढ़ोगे तो पांच क्वेश्चन आएगा, एसपीटी पढ़ोगे तो पांच क्वेश्चन आएगा। सीएनटी एसपीटी को लेकर के जो विवाद चल रहा था, कंट्रोवर्सी वगैरह हो रहा था, विरोध प्रदर्शन, वही सीएनटी एसपीटी यहां पर हम बता रहे हैं। और अन्य भूमि संबंधी जो कानून है उससे आपका दो क्वेश्चन रहेगा, दो दूना कितना हो गया, चार मार्क्स यहां पर आपका हो गया। तो अब देखो, अब जो नेक्स्ट पॉइंट है जिससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा वो आपका यहां पर देख सकते हैं रेड स्टार में कि उन्नीस से, मतलब आजादी के बाद से आर्थिक विकास का इतिहास, यानी झारखंड में जो इकोनॉमी है, जो झारखंड की इकोनॉमी है उस पर क्या डेवलपमेंट हुआ है, तो इतिहास से लेकर के वर्तमान तक की घटनाएं, मतलब पहले क्या था अभी क्या स्थिति है, इससे क्वेश्चन आपका पूछेगा। झारखंड का भूगोल, झारखंड का ज्योग्राफी, इसके बाद है जंगल, नदी, पहाड़, पर्वत, खान, खनिज, ये झारखंड का भूगोल में आता है सब। इससे आपका टोटल मिला के रहेगा दस ठो क्वेश्चन और दस दूना कितना हो गया, बीस मार्क्स आपको यहां से मिलेगा। उन्नीस सौ सैंतालीस से आर्थिक विकास झारखंड का जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ है, और झारखंड का भूगोल में आपका देख सकते हैं लिख दिया स्पष्ट सिलेबस में जंगल, नदी, पहाड़, पर्वत, खान, खनिज आदि। तो ये सब मिलाकर आपका दस ठो क्वेश्चन आएगा। दस दूना कितना हो गया दोस्तों, बीस नंबर। अगला पॉइंट है कि झारखंड की औद्योगिक नीतियां, झारखंड में जितना भी इंडस्ट्रीज का जो पॉलिसीज है, इंडस्ट्रियल पॉलिसीज है, उससे आपका क्वेश्चन आएगा। जैसे है कि विस्थापन पुनर्वास नीति, विस्थापन पुनर्वास नीति समझ रहे हो ना, जैसे जो नक्सल वगैरह समर्पण करते हैं तो उनको जो भी चीजें मिलती है, जो भी उनका प्रावधान है, तो वो विस्थापन एवं पुनर्वास नीति, इसका हम क्लास अलग बताएंगे आप लोगों को। तो इससे आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। छह गुना दो कितना हो गया, बारह, बारह मार्क्स आएगा। और अन्य नीतियां भी झारखंड के जितने भी पॉलिसीज हैं उसको आपको इस पे इंक्लूड करके पढ़ना पड़ेगा। Is that clear? तो चलिए अब अगला पॉइंट है कि झारखंड के प्रमुख उद्योग, झारखंड का जो मेजर इंडस्ट्रीज है लाइक टिल्को, टिस्को, जैसे कि बोकारो स्टील सिटी, जमशेदपुर है ना, जैसे धनबाद का कोल माइंस, झरिया वगैरह, जितने भी झारखंड के क्या कहेंगे इंडस्ट्रीज हैं, उससे आपका क्वेश्चन आएगा झारखंड के प्रमुख उद्योग का नाम, स्थान तथा औद्योगिक विकास। उस उद्योग का नाम, वो उद्योग कहां स्थित है, मतलब वो उस इंडस्ट्री का नाम, वो इंडस्ट्री कहां स्थित है और उस इंडस्ट्री का अभी तक में क्या क्या डेवलपमेंट हुआ है, पहले कैसा था और अब कैसा है। JPSC, पीसीएस, यूपीएससी तो यही चाहता है ना। जैसे कि मान लेते हैं कि कोई और एग्जाम दोगे आप तो आपको इसमें क्या पूछा जाएगा पता है? तो जैसे मान लेते हैं आपका हर एग्जाम में क्वेश्चन क्या आएगा कि पानीपत का प्रथम लड़ाई कहां हुआ, पानीपत का द्वितीय लड़ाई कौन कौन लड़ा, पानीपत का तृतीय लड़ाई कहां कहां हुआ। और जबकि यूपीएससी और JPSC क्या पूछता है पता है? ये पूछता है कि सारी लड़ाइयां पानीपत में ही क्यों हुई, इसका कारण बताइए। तो यूपीएससी और JPSC पीसीएस आपसे यह जानना चाहता है कि how and why, आप कैसे प्रेजेंट करोगे और ऐसा क्यों हुआ आप वो बताओ। ठीक है, आपसे डेटा नहीं मांग रहा, वो कैसे हुआ और क्यों हुआ, ये हो सकता था या फिर ये हो सकता था, ये सारी चीजें आपको प्रेजेंट करना होगा लिख के। यही तो होता है सिविल सर्विसेज का एग्जाम। देखिए तो ये हो गया झारखंड के उद्योग, समझ गए। चलिए अगला पॉइंट है कि झारखंड की योजनाएं एवं उप योजनाएं। झारखंड में अभी तक जितना भी तरह का स्कीम्स निकाला गया है झारखंड सरकार के द्वारा, वो सारी योजनाएं आपको कंफर्म कर लेना है। इससे आपका पांच ठो क्वेश्चन रहेगा, तो पांच दूना कितना हो गया, दस मार्क्स आपका झारखंड का स्कीम से आएगा। चलिए तो यहां तक क्लियर हो गया। अगला पॉइंट देख सकते हैं कि झारखंड में जंगल प्रबंधन, यानी झारखंड के फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए झारखंड सरकार क्या क्या कर रही है, ठीक है। जैसे कि जानते हैं आप, जैसे पलामू टाइगर रिजर्व है ना, तो उसको प्रोटेक्शन देने के लिए, उसके डेवलपमेंट के लिए झारखंड सरकार ने क्या क्या कदम उठाया है, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से उसको क्या क्या मुहैया किया जा रहा है, मतलब स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट कैसे एक दूसरे का हेल्प करके चल रही है। तो कहने का मतलब झारखंड में जंगल को प्रोटेक्ट करने के लिए, वनों की कटाई को रोकने के लिए, झारखंड में जितने भी जंगली जानवर है उन सब का प्रोटेक्शन के लिए झारखंड सरकार ने क्या क्या कदम उठाया है, उनके विकास को लेकर के झारखंड में क्या क्या किया गया है, ये सारी चीजें आपसे पूछा जाएगा। तो झारखंड में जंगल प्रबंधन एवं जीव जंतु संरक्षण का कार्य, ठीक है, जीव जंतुओं का संरक्षण कैसे हो रहा है, नहीं हो रहा है, जैसे पलामू टाइगर रिजर्व या फिर जितने जैसे उधवा झील पक्षी विहार आपका साहिबगंज में है ना, तो ऐसे कई तरह के हैं जो झारखंड में आपको पूछा जाएगा क्वेश्चन। ऐसे पार्क को भी शामिल किया जा सकता है, जंगल को भी शामिल किया जा सकता है, या फिर जीव जंतु को शामिल किया जा सकता है। तो इससे आपका क्वेश्चन रहेगा पांच ठो, तो पांच दूना कितना हो गया, दस नंबर आपका यहां से भी आ जाएगा, ठीक है। तो यहां तक समझ में आ गया दोस्तों कि झारखंड का जंगल और जीव जंतु संरक्षण से आपका पांच तो क्वेश्चन आएगा और टोटल मार्क्स कितना होगा, दस मार्क्स। अगला पॉइंट है कि झारखंड राज्य के पर्यावरण संबंधी तथ्य, हो रहे पर्यावरण परिवर्तन एवं उसके अपशमन एवं अनुकूलन, यानी झारखंड राज्य का जो पर्यावरण संबंधी फैक्ट्स है, तथ्य है, उससे आपको रूबरू होना पड़ेगा। वो एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि झारखंड का एनवायरनमेंट कैसा है, उस पर क्या क्या चेंजेस हुआ है अभी तक, ठीक है, या फिर सरकार क्या की है, कौन कौन से कदम उठाए हैं पर्यावरण को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो झारखंड राज्य के पर्यावरण संबंधित तथ्य, हो रहे पर्यावरण परिवर्तन, झारखंड में हो रहे पर्यावरण जो परिवर्तन हो रहा है उसके बारे में पूछा जाएगा और उसके अपशमन एवं अनुकूलन, ठीक है, मतलब पर्यावरण का जैसे विनाश हो रहा है तो उसका क्या कारण है, पर्यावरण की वृद्धि हो रही है तो उसका क्या होना चाहिए और भी हम क्या कदम उठा सकते हैं, तो ये सारी चीजें आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। यहां पर आपको मिलेगा सात क्वेश्चन आएगा, सात दूना कितना हो गया, चौदह मार्क्स आपको यहां पर दिया जाएगा। यहां तक क्लियर है। अगला पॉइंट है कि झारखंड में आपदा प्रबंधन, disaster management in Jharkhand. Jharkhand में आपदा प्रबंधन के बारे में आप क्या जानते हैं? जैसे बिहार, बिहार में सबसे बड़ा आपदा है बाढ़, है ना, तो झारखंड में सबसे बड़ी आपदा क्या है, झारखंड में आपदा से लड़ने के लिए झारखंड सरकार ने क्या क्या किया है, जैसे एसडीआरएफ की टीम बनाई है, क्या है नहीं है, कौन सी फोर्सेस काम करती है, ये सारी चीजें झारखंड आपदा प्रबंधन के अंतर्गत आता है। झारखंड में कौन कौन सी आपदा होने की संभावना है, तो ये सारी चीजें आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। तो झारखंड में आपदा प्रबंधन, इससे आपका पांच क्वेश्चन आएगा और पांच दूना कितना हो गया, दस नंबर आपका यहां से पूछा जाएगा। Is that clear? और लास्ट पॉइंट है आपका झारखंड से संबंधित विविध तथ्य एवं समसामयिकी घटनाएं। और लास्ट पॉइंट है झारखंड से संबंधित जो मिसलेनियस है, जो भी छूटा बड़ा वो आपसे पूछा लिया जाएगा और यहाँ सात क्वेश्चन आएगा और इसी में आपका झारखंड का करंट अफेयर्स भी मिलेगा। मतलब झारखंड का करंट अफेयर्स का और झारखंड का अन्य तथ्य मिलाकर के सात क्वेश्चन रहेगा। यानी झारखंड का करंट अफेयर्स इस पे आपका बहुत कम पूछा गया है, सिर्फ सात क्वेश्चन आपका देख सकते हैं और उसमें भी झारखंड का विविध को मिला दिया है। यानी करंट अफेयर्स यदि मान लें जीएस पेपर टू में तो मुश्किल से आप लोगों का तीन से चार क्वेश्चन आपका करंट अफेयर्स यहाँ पर पूछा जाएगा। तो मैं आप लोगों से बस एक बात जानना चाहता हूं कि आप यह वीडियो किस जिले से देख रहे हैं, आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बता दीजिएगा। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, तब आप सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, लेकिन शेयर करना ना भूलिएगा। सभी जितना भी स्टूडेंट्स का ग्रुप है सब ग्रुप में मेरा वीडियो होना चाहिए, तो एक काम तो आपको करना ही पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।